Patna के MonaCinema में Article 15 को बंद करवा दिया गया है। अगड़ी जाति के कुछ लोग सिनेमा हॉल में घुस के फिल्म को बंद करवाए, लेकिन Cinepolis जो कि P & M Mall में है, वहाँ ये फिल्म चल रही है। फोर स्क्रीन मल्टीप्लेक्स है यहाँ, और ये Article 15 जो है छः शो में दिखाई जा रही है ये फिल्म, लेकिन कहीं भी Article 15 के पोस्टर नहीं लगाए गए हैं। जो मान MonaCinema में जिस तरह से Article 15 को बंद करवाया गया और जिस तरह से फिर उसका विरोध हुआ, उससे P & M Mall में जो Cinepolis है वहाँ एक भय का माहौल है। मल्टीप्लेक्स वाले डर रहे हैं और पोस्टर तक नहीं लगाए हैं, एक भी पोस्टर, फिल्म के पोस्टर, जो कि किसी भी मल्टीप्लेक्स में कोई भी फिल्म चलती है तो उस फिल्म के पोस्टर होते हैं, एक भी पोस्टर नहीं है।
अच्छी मूवी है ये। कास्ट के डिफरेंसेस के बारे में ज़्यादातर बताया गया है कि कैसे आज के डेट में भी और पहले कैसे कास्ट कास्ट का डिफरेंसेस किया जाता था हमारे डे टू डे लाइफ में, और नीचे तबके लोग को कैसे डेमोलाइज किया जाता था, कैसे उन पे ज़्यादा से ज़्यादा फोर्स किया जाता था कि ये गलत क, मतलब हम सही करते हुए भी तुम गलत हो।
अच्छा, इस, कुछ लोग विरोध करें इस फिल्म का, विरोध करने लायक कुछ है इसमें?
ऐसा कुछ नहीं है, जो मेंटलिटी वैसा बना के रखे हुए हैं कि ये अ, मेरे जाति के बारे में गलत इम्पैक्ट बैठा रहा है ये मूवी, तो उसके लिए गलत है।
उसमें जो दिखाया गया है दलित के ऊपर, उसके साथ जो पुलिस किस तरह से व्यवहार करती है, कहीं किसी तरह किसी को केस दबाने का, क्लोज करने का फाइल कोशिश करती है, वो सब चीज़ जो है वो कोई पुलिस वाला जो होता है कि दाब देने का प्रयास करता है, लेकिन इसमें बताया गया है कि जो है पुलिस वाला इस तरह से व्यवहार करता है दलित लोग के साथ।
पूरा स्टोरी अच्छा था, एक्टिंग अच्छा था।
अच्छा, कि, किसकी एक्टिंग अच्छी लगी?
सारे लोगों की।
इसमें आ, हर एक जिनका जो कास्ट है सब लोग एकदम बेटर परफॉर्मेंस दिए हैं। जी।
फिल्म बहुत ही बढ़िया है। आज हमारे भारत में जो दशा है, इसको किस तरीक़ा से इस पिक्चर में दिखाया गया है, वो हम आज साक्षात देख करके आ रहे हैं।
मतलब जो आम जनजीवन में जो घटनाएं होती है दलितों के साथ, उसको फिल्म में दिखाया।
जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल। Article 15 जिस तरीक़ा से Ayushman Khurana ने बोर्ड पर टंगा है, वो Article 15 हमको लगता है कि बहुत लोग आज पहली बार दिखाई उन लोग देखे होंगे।
फिल्म बहुत बढ़िया है, अब तक की सबसे बेस्ट मूवी मैंने देखी आज।
जो समाज के अंदर कुरीतियाँ हैं, जो जाति पाति है, भेदभाव है, धर्म के नाम पे, जा, जाति के नाम पे किसी को साथ में खाने नहीं दिया जाता है, मंदिर में जाने नहीं दिया जाता है, ये सब चीज़ें इस फिल्म में दिखाई गई बखूबी। और इसमें देखिएगा तो जितना भी दलित का इशूज लेटेस्ट हुआ है, सारे इशूज़ को करीब करीब इस फिल्म में कवर किया गया है। इस फिल्म को जो इतना सारे एस्पेक्ट को जो कवर किए अनुभव सिन्हा जी, इसको मैं धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने ऊना का जो आंदोलन हुआ उसको भी इसमें समेटने का प्रयास किया है। रोहित वेमुला के भी जो संस्थानिक रूप से हत्या हुई उस उस पर भी इस फिल्म में फोकस किया गया है कुछ लाइनों के द्वारा। उसके बाद में आप ए, मंदिर में जिस तरह से दलितों को नहीं घुसने दिया जाता है, उस घटना को भी इसमें दिखाया गया है। और Badayun में जिस तरह से दो बच्चियों का रेप करके पेड़ से टांग दिया गया था, हत्या करके, वो भी इस फिल्म में दिखाया गया है। तो मतलब फिल्म आप देखिएगा तो कहीं से भी आपको इस फिल्म में किसी भी जाति धर्म को भड़काने का कोई इसमें इशू नहीं है और न संदेश दिया गया है। ये फिल्म किसी भी जाति वर्ग विशेष के हों वो देख सकते हैं और उनको कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं जो फिल्म देख ले और कहे कि फिल्म खराब है और किसी जाति विशेष को इससे आपत्ति नहीं होना चाहिए। इस फिल्म में Bhim Army के जो आंदोलन है उत्तर प्रदेश में सहारनपुर की जो घटना हुई, ChandraShekhar Azad Ravan का किरदार इसमें कैरेक्टर चेंज करके नाम निषाद के रूप में दे करके दिखाया गया है। और एक तो देखें तो इसमें इस फिल्म के द्वारा ChandraShekhar Azad Ravan को एक तरह से संदेश भी दिया गया है कि आपका भी एनकाउंटर हो सकता है ज़्यादा अगर आप दलितों के इशूज पे अगर आप आंदोलन करते हैं या बात करते हैं।
अभी हम लोग यहाँ पे Night Show देखने के लिए आए थे Cinepolis में, हाँ मूवी Article 15। तो अभी हम लोग जैसे ही बाहर निकल रहे थे तो <clears throat> हम लोग से रिव्यू लेने के लिए जब वीडियो कर रहे थे कुछ लोग, तो वहाँ पर बोलने बोलने लगे सारे लोग जो सिक्योरिटी गार्ड लोग थे कि यहाँ पे आप कैंपस के अंदर वीडियो नहीं ले सकते हैं और किससे परमिशन लिए हैं जो आप रिव्यू ले रहे हैं। ये सब मुझे थोड़ा सा ठीक नहीं लगा कि भाई अब रिव्यू भी नहीं लेगा जा सकता है इस मूवी का, कि आप कैंपस के बाहर में जाकर के मूवी का रिव्यू लीजिए, कैंपस के अंदर में नहीं ले सकते हैं।
एक डर है,
एक डर है कहीं ना कहीं कि हम अपने हॉल में ये पूरे
तो मतलब Nitish Kumar सुरक्षा प्रदान करने में,
हाँ मतलब हटा देंगे हमारे Cinepolis से इस मूवी को हटा देंगे।
तो नीतीश सरकार क्या करे फिर?
नीतीश सरकार कहीं ना कहीं यही चाह रही है कि अब अब हमको तो लगता है कि पिछले कुछ दिनों की बात ही है, मोना में कुछ दस लड़के लोग जाते हैं और रात में ही फिल्म के बीच दरमियान में घुस जाते हैं और फिर बंद करवा देते हैं। और यहाँ पे उसके कल होकर के दूसरे दिन बहुत सारे जो स्टूडेंट्स होते हैं, जो युवा हैं, वो जाकर के प्रोटेस्ट करते हैं, एकदम शांतिपूर्वक प्रोटेस्ट करते हैं, लेकिन उन पर लाठियाँ चला दी जाती है।
हाँ, तो ये Nitish Kumar हैं Bihar के मुख्यमंत्री। तो दलितों पर फिल्में बनने लगे हैं, चाहे वो काला हो, मांझी द माउंटेन मैन हो या फिर Article 15 हो, जो टॉप क्लास फिल्में हिंदी में बॉलीवुड में बनने लगी, इसका स्वागत किया जाए। और जिस तरह से Ayushman Khurana ने इस फिल्म में एक्टिंग की है, अनुभव सिन्हा ने जिस तरह की फिल्म बनाई है, वो वाकई काबिल तारीफ़ है। और दलित इशूज पे जिस तरह से अब फिल्में बनने लगी है उसका स्वागत किया जाना चाहिए। तो दर्शकों ने भी कहा कि ये फिल्म बहुत अच्छी लगी। अगर आप रोमांस के लिए किसी फिल्म को देखना चाहते हैं तो इस फिल्म को नहीं देखें, लेकिन आप भारत की जो जातीय व्यवस्था है उसको पर्दे पर देखना चाहते हैं तो इस फिल्म को ज़रूर देखें। शुक्रिया पूरा वीडियो देखने के लिए। चलते हैं, जय भीम, जय भारत।